सब्सक्राइब सीजिए टेक्वित अन्विडिये चैनल को और बेल आइकॉन को दबाईए लेटेस्ट वीडियो इस पाइए देस्क्ताप हेलो डोस्तों स्वागल आपका मिल चैनल टेक्वित अन्विडिये पर तो आज हम बात करने वाले हैं कि हम पीसी डेक्स पीसी है चैक अप्लिकेशन का यूज करके हमारे लैप्टॉप के अंदर विंडोस 11 सपोर्ट करेगा या नहीं वो कैसे चेक करेंगे तो मिलना ना है द्वर्च आप देख रहे हैं टक्वित अन्वीडिये मेक दूबर्ड एकसेसिबल तो मैं अभी सबसे पहले आपको बता दू कि मैंने यह आप्लिकेशन को इंस्ट्रॉल करके रखा है तो मैं आपको इसके लिए स्टैप्स बता देता हूं मैं इन चीजों क तो मैं आपको तीन स्टैप में डिवाइड करके बता रहा हूं कीसे आपको कैसे इंस्ट्वाल करना है फॉस्ट स्टैप आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएए मौर बटन को उपर क्लिक करने के बाद्षों मूर बटन तो आपको डाउन डाउन एरो से पहले एक लिंक मिलेगा में चैनल का होगा मेरे वेब पेज का होगा इसके बाद फिर साथ को डाउन डाउन एरो करना होगा तो वहां पर आपको एक लिंक मिल जाएगा जो की होगा ृषटेटपी फिस फोलं स्लेस्ट ड्व्य डीडवी डाउन लोड्स दो माइकल्सों डॉट दोत कॉम उस लिंक के उपर क्लिक करना है एंटर की को भी हीट कर सकते हो आप तो जैसे उसके उसके पर एंटर की हीट करोगे तो आपके ये अपकर जो ब्राउजर है उसके तो यह जल्दी ही डाउनलोड हो जाएगा आपके इंटरनेट स्वीट के इसाफ से मैक्सिमम यह अगर बहुत ही स्लो होगा तो भी तीन मिनिट के अंदर इंस्टॉल हो जाएगा इसके बाद आपको क्या करना है कि इसको क्लोस कर देना है ब्राउजर टैप को इसके बाद आप को जोफिक डाउनलोड फोल्डर है उसके अंदर अपने यह डाउनलोड किया है उसके अंदर जाना है और वहां पर ट्टूडफूड देरा है अपको पैला ही मुल जाएगा पीशी है चेकप तो ऊस ठीच के उपर आपको एंटर कर देना है तो जैसे आप एंटर करोके तो पर एक नया विंडो खुल जाएगा उसके अंदर आपको यह इंस्ट्रॉलर होगा पैकेज इंस्ट्रॉलर इसके आपको सबसे पहले एक बार टैप प्रेस करना है तब टैप करेंगे तो वहां पर बूले का की लाइसे अग्रीमेंट तो वहां पर आपको इसे चेक बॉक्स को चेक कर देना होगा उसके बाद आप जैसे ही नेक्स टैप की को हिट करोगे तो वहां पर आप्शन आएगा इंस्ट्रॉल बटन के उपर हिट कर देना है तो जो आपका सॉफ्टर है टरट है और वह मैक्सिमम आपका जो सिस्टम जैसा भी होगा उसका इसका बहुत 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 को नहीं कि अंतल हो जाए तो इसके इसको आपको डिकर उपार हो और हीट करना पड़ेगा तो जैसे ही आपको जैब की को हिट करोगे तो वहां पर एप option आएगा कि make desktop shortcut तो उसे अगर आप चाहो तो चेक कर सकते हो मैंने लिट किया हुआ है और फिर आप next time जैसे ही type 2 को हिट कर अवे तो आप फिनिश बटन आपको मिल जाएगा उस फिनिश बटन को हिट कर देना है तकी आपका इंस्टालेशन कम्प्रीट हो इसका अब बात करते यहां पर अप्रिकेशन को ओपन कर रहा हूं स्टार्ट मैंनी में जाओंगा स्टार्ट विंदो सर्च विंदो सर्च विंदो सर्च पा अलाप्स लिस्ट रिसंट्ली अदेट के अंधर ही होगा PC health check new one इसको पर मैं एंटर कर रहा हूं PC health check PC health check banner landmark heading level 1 PC health at a glance heading level 2 desktop C6884 यहां पर आपको आपका laptop की जो भी जानकालिया हो देलेगा इसके बाद आपको कुछ भी नहीं करना है simply be be for button नहीं navigate करना है rename your PC button about button learn more about your device and the dell support assist app button introducing windows 11 let's check if this PC meets the system requirements check now button यहां पर आपको introducing windows 11 check check now button मिल जाएगा इसके उपर आपको सिर्फ एंटर कर देना है dialogue this PC can run windows 11 great news this PC meets all the system requirements for windows 11 and it's free we'll let you know when it's ready to install learn more document close button button close this PC can run with windows 11 और अगर आपका PC है वो इंडोज कर पाएगा तो वो बोलेगा कि this PC cannot run windows 11 और वहां पर बता लेगा कि भाई आपके जो software है वो क्यों नहीं कर पाएंगे विंडोज 11 तो अगर आपका processor week है तो वहां पर बोलेगा कि इस processor is not compatible अगर आपका कोई और RAM का issue होगा या कोई भी issue होगा तो वह वहां पर पर रूप से लिखा हुआ जाएगा और मैं आपका भी बता देता हूं कि system requirements क्या है Windows 11 के लिए तो विंडोज 11 के लिए पहले requirement है कि आपके laptop के अंदर minimum 4GB RAM होनी चाहिए और दूसरी जो system requirement है वो है आपके laptop के अंदर minimum 64GB की SSD होनी चाहिए सॉलिड स्टेट ड्राइव ना कि HDD जो के hard disk है वो में भी नहीं चलती है क्योंकि उसके read-ride speed काम होती है इसलिए मेरे laptop में hard disk होने के बावजित भी यहां पे सिर्फ SSD ही दिखाया hard disk जो मेरी one tv के है उसकी storage यहां पे नहीं बताई है इसलब यह चीज एकदम पॉस्ट है कि आपके laptop के अंदर SSD होनी चाहिए तो यही है basic system requirements उतके लब आपके processor के उपर भी है आपके processor के अंदर minimum 4 cores होने चाहिए चार core होंगे तो यह run कर पाएगा आपको इस बाद का भी ध्यान रखना होगा तो यही है इसका system requirements तो आपको यहां पे दिखाया कि अगर आपके नहीं है तो बताएगा दिखी सिकन नौट रॉन तो फिदार वीडियो में इतना ही अपको कोई सब्सक्राइब करना ना बुले लाइक करें और मेरे चैनल टक्वित अन्वीडियो को सब्सक्राइब करें और बाल आइकोन को दबाएए लेटेस्ट वीडियो पाइए आप मुझे इंस्टेग्राम पर फॉलो कर सकते हो एड़िट अन्डेस्कोर विच अन्डेस्कोर एन्वीडियो और आप मेरे इमेल आइडी टाक्वित अन्वीडियो एड़िए इमेल डॉट कॉम पर आपके डाउट्स भी शेयर कर सकते हो उसके अलावा आप मेरी साइट www.taxwithanvideo.wordpress.com पर आप वहां पर अबाउट सेक्षिन और कॉंटेक्ट सेक्षिन अंदर जाकर आप आपका नाम इमेल डी फोन नंबर आपके डाउट्स दाल देना मैं वहां से आपके डाउट का रिप्लाइड दे दूँँगा तो और उसके अलावा आप ब्लॉक से के अंदर मेरे ब्लॉक भी पडबाओगे मैंने अभी दो तीन दिल पहले ही एक नया ब्लॉक डाला है तो थैंक यू सो मच